हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे आप अपने टू व्हीलर के Wheel Bearings को रिप्लेस कर सकते हैं, वो भी कॉमन हैंड tools की help से। इस वीडियो में सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, जो कि इस प्रोसेस को आप लोगों के लिए बहुत ही आसान बना देंगी। एंड साथ ही साथ कुछ टिप्स bearing सिलेक्शन से रिलेटेड भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें। एंड अभी without further ado let's get started.
Alright, so शुरुआत करते हैं स्टेप नंबर वन से, जो कि होने वाला है bearing का रिमूवल। जो एग्जिस्टिंग bearing wheel में लगे हुए हैं, सबसे पहले हमें उनको निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें दो बेयरिंग्स निकालने हैं। एक bearing इस साइड लगा हुआ है, ये इसी साइड से निकलेगा, एंड दूसरा जो bearing है वो इस साइड लगा हुआ है, ये इसी साइड से निकलेगा। अब इनके लिए बहुत सारे स्पेशल tools एंड पता नहीं क्या क्या आता है, लेकिन एक बहुत ही आसान एंड सिंपल तरीका है जिससे कि ये सेफली निकल भी जाते हैं और ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता tools में। वो है कि आप एक हैमर एंड एक ड्रिफ्ट यूज़ कर सकते हैं। अब ड्रिफ्ट वर्ड मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ because specifically इसी काम के लिए एक टूल आता है जिसको ड्रिफ्ट बोला जाता है। लेकिन यहाँ पर मैं एक पुराना स्विंग आर्म का बोल्ट है उसको यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये इसके इनर डायमीटर में परफेक्टली फिट होता है। आप चाहें तो कोई पुराना एक्सेल भी यूज़ कर सकते हैं, not a big deal. And जो रिमूवल की प्रोसेस है वो कुछ इस तरीके से होने वाली है कि जिस साइड का हमें bearing निकालना है उसके अपोजिट साइड से हम ये जो ड्रिफ्ट है इसको इंसर्ट करेंगे एंड उसके बाद में जैसे ही हम इसको आधे से ज़्यादा इंसर्ट कर देंगे उसके बाद में हम इसको टिल्ट करेंगे। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों बेयरिंग्स के बीच में एक डिस्टेंस पीस लगा हुआ है, उसको हम थोड़ा सा टेढ़ा कर रहे हैं ताकि जिस साइड का bearing हम निकाल रहे हैं उसका जो इनर सरफेस है ये वाला, इसके ऊपर हमारी जो ड्रिफ्ट है वो कुछ इस तरीके से लग जाए एंड उसके बाद में हम जब उसको टैप करेंगे तो वह bearing बाहर की तरफ निकल जाएगा। तो अभी I think basic explanation मैंने दे दिया है। अभी इसको रिमूव करते हैं एंड जब ये दोनों बेयरिंग्स और डिस्टेंस पीस हम निकाल लेंगे तब मैं आपको और अच्छे से डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा दूंगा कि एग्जैक्टली हम कर क्या रहे हैं। तो अभी सबसे पहले जो दूसरी साइड वाला bearing है उसको इस साइड से जो ड्रिफ्ट है उसको इंसर्ट करके हम निकाल लेते हैं। There we go. अभी इसको मैं लिफ्ट कर रहा हूँ एंड एज you can see जो हमारा bearing है वो निकल चुका है, साथ ही साथ जो डिस्टेंस पीस है वो भी इसके साथ ही निकल गया है। एंड अभी बारी है इस साइड वाला जो Wheel Bearing है उसको निकालने की। तो उसके लिए हम इसको कुछ इस तरीके से फ्लिप करके रखेंगे एंड सेम प्रोसेस से वो वाला जो bearing है उसको भी निकाल लेंगे। हालांकि उसको निकालना अब बहुत easy हो गया है क्योंकि हमारे पास अच्छा खासा एरिया है वर्क अराउंड करने के लिए। ऑलराइट, सो अभी दोनों बेयरिंग्स एंड डिस्टेंस पीस निकल चुके हैं। तो अभी समझते हैं कि हमने एग्जैक्टली इनको किस तरीके से निकाला है। तो सबसे पहले easy पार्ट से स्टार्ट करते हैं। जब एक bearing और डिस्टेंस पीस निकल जाए तब हमें एक जो bearing लास्ट वाला निकालना रहता है उसके हम ये वाला जो एरिया है इस पर टैप कर रहे हैं और टैप करते टाइम हम एक चीज़ मेक श्योर करेंगे कि हम एक ही जगह पर ज़्यादा टैप नहीं करेंगे, हम इक्वली एक बार यहाँ पर, एक बार यहाँ पर, एक बार यहाँ पर, एक बार यहाँ पर। तो इससे होगा क्या कि जो bearing है वो इवनली प्रेस आउट होगा एंड वही हम चाहते हैं। अदरवाइज जो सीट है, मतलब जिस एरिया में ये bearing सीट करता है, बैठता है, वो डैमेज हो जाएगी एंड उसके बाद में ये जो जॉब है ये और आगे खिंच जाएगी, वो हम नहीं चाहेंगे। तो this out of the equation. अब बात करते हैं कि पहले वाला bearing जो कि सबसे ज़्यादा ट्रिकी है उसको कैसे निकालना है। सो लेट्स सपोज कि दोनों बेयरिंग्स हैं वो डिस्टेंस पीस के साथ कुछ इस तरीके से लगे हुए हैं। अब हम इस साइड वाला bearing निकालना चाह रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इस साइड से हम जो ड्रिफ्ट है उसको इंसर्ट कर रहे हैं यहाँ तक। अब ये ड्रिफ्ट अगर हम पूरा इंसर्ट करेंगे तो ये इस साइड से बाहर निकल जाएगी, बट हमें ऐसा नहीं करना है, हम इसको यहाँ तक लेकर के आएंगे एंड उसके बाद में हम इसको थोड़ा सा कुछ इस तरीके से ऊपर की साइड टिल्ट करेंगे, जिससे होगा क्या कि हमारा जो डिस्टेंस पीस है वो थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा एंड उससे होगा क्या कि ये वाला जो सेक्शन है इसकी हमें एक्सेस मिल जाएगी। मतलब फिर हम यहाँ पर टैप करके ये जो bearing है इसको बाहर निकाल सकते हैं। तो हमने टैप करके ये जो bearing है इसको बाहर निकाल दिया, उसके बाद में हमने डिस्टेंस पीस को बाहर निकाल दिया एंड ये वाला bearing मैंने पहले ही बता दिया था कैसे निकालना है। तो अभी हमारे जो दोनों बेयरिंग्स हैं वो आउट हो चुके हैं, तो ये तो हम काम में लेने वाले नहीं हैं। डिस्टेंस पीस हाउएवर हमें यूज़ करना है, तो सबसे पहले इसको मैं अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ एंड उसके बाद में जो bearing सिलेक्शन की प्रोसेस है उसकी तरफ मूव ऑन करते हैं।
Alright, so done with the cleaning. अभी रेफरेंस के लिए जो पुराने वाले Wheel Bearings हैं उनको भी मैंने एक बार थोड़ा सा साफ़ कर लिया है। तो अभी bearing सिलेक्शन में सबसे पहली चीज़ जो कि हमें ध्यान में रखनी है वो है कि जो रिप्लेसमेंट bearing हमें लेकर के आना है वो सेम साइज़ का होना चाहिए, सेम डायमीटर का होना चाहिए एंड उसके लिए बेयरिंग्स के ऊपर कोड नंबर्स लिखे रहते हैं जो कि उनकी जो टाइप है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर ये वाला जो bearing है इसको आप अच्छे से देखेंगे तो इस पर लिखा हुआ है six two zero one X seven. तो ये जो एक्स सेवन है इसको एक बार हम आउट ऑफ द इक्वेशन रखते हैं, सिर्फ सिक्स टू ज़ीरो वन पर फोकस करते हैं। तो ये वाला जो bearing है वो हमें लेकर के आना है सिक्स टू ज़ीरो वन का। अब उसमें भी बहुत सारे टाइप्स आते हैं, तो इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक साइड आपको ऑयल seal टाइप चीज़ दिखेगी, ये Plastic की जो ब्लैक कलर की कैप है ये ऑयल seal का ही काम करती है, but on the other hand इसमें किसी भी टाइप की seal जो है वो नहीं है। एंड जनरली आपको जो Wheel Bearings हैं वो इसी टाइप के देखने को मिलेंगे जो ओ ई एम्स की तरफ से आते हैं। एक साइड आपको ऑयल seal देखने को मिलेगी, दूसरी साइड नहीं देखने को मिलेगी। जिस साइड नहीं देखने को मिलेगी वो साइड जनरली अंदर की तरफ लगता है। So that's why they think कि इस साइड जो डस्ट है वो इतनी ज़्यादा आएगी नहीं, तो इसलिए वो प्रोवाइड नहीं करते हैं। हाउएवर जब भी आप खुद से bearing खरीद के लगाने वाले हों तो मैं यही रेकमेंड करूंगा कि Wheel Bearing में आप डबल ऑयल seal वाला bearing लें ताकि उसकी जो लाइफ है वो और बेटर हो सके। अब मैन्युफैक्चरर्स सिंगल ऑयल seal का bearing क्यों यूज़ करते हैं? Reason number one, they don't feel the need of the other side oil seal. Reason number two, थोड़ी सी इसमें कॉस्ट कटिंग भी हो जाती है। तो इसलिए मेरी प्रेफरेंस रहेगी टिप नंबर वन, हमेशा Wheel Bearing के लिए डबल साइड का जो ऑयल seal वाला Wheel Bearing है वो यूज़ करें। अब बात करते हैं नंबर्स की। तो दूसरी जो चीज़ है वो हमें माइंड में रखनी है। जनरली क्या होता है कि दोनों जो Wheel Bearings हैं वो सेम साइज़ के होते हैं, तो हमने एक का देख लिया कि सिक्स टू ज़ीरो वन है, हम दोनों सिक्स टू ज़ीरो वन के उठा लाए। कुछ केसेस में क्या होता है, कुछ मेक्स एंड मॉडल्स में
दोनों जो Wheel Bearings हैं वो अलग-अलग डायमीटर, अलग-अलग साइज़ के होते हैं, तो इसलिए दोनों का कोड नंबर आपको अच्छे से देखना है। तो इसमें हमने देख लिया था 6201 है, लेट्स सी कि इस वाले में क्या है। इस वाले में भी as you can see 6201 ही है। तो ये कंफर्म हो गया कि हमें दोनों जो Wheel Bearings लेकर के आने हैं वो 6201 के ही लेकर के आने हैं। एंड अब बारी आती है कि जो Wheel Bearing है उसका ब्रांड कौन सा सेलेक्ट करें। So well as you can see मैं तो एनबीसी के बेयरिंग्स लेकर के आया हूँ। एंड उसके पीछे का सबसे बड़ा लॉजिक यही है कि vocal for local, India's first bearing manufacturer company है ये। एंड साथ ही साथ 75 प्लस ईयर्स हो चुके हैं। एंड जितने भी एप्लीकेशंस में हमने इनके बेयरिंग्स को यूज़ करा है आज तक कोई भी कंप्लेंट व्हाटसोएवर नहीं आई है। एंड एक और बड़ा रीज़न बता देता हूँ, ये मेरी जो स्कूटी है इसमें जो ये Wheel Bearings मैंने निकाले हैं वो डे वन से इसी में यही लगे हुए आए थे। और इनका जो ब्रांड है वो आप पढ़ सकते हैं क्या लिखा हुआ है, NBC। So I think pretty self explanatory कि ये क्यों लिए हैं। लेकिन इनमें एक और बेटर चीज़ लगती है मेरे को जिसकी वजह से मैं इन्हीं को रिकमेंड करूँगा, वो ये है कि आप बहुत ही आसानी से आपने जो प्रोडक्ट परचेस करा है वो ओरिजिनल है या फेक है उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो मैं एक बार जल्दी से आपको वो प्रोसेस दिखा देता हूँ एंड उसके बाद में जो इनकी installation है, मतलब इन वालों की, उसकी तरफ मूव ऑन करेंगे। तो ऑथेंटिकेशन के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जो NBC Connect App है उसको install करना है, इस पर रजिस्टर करना है। सिर्फ तीन चीज़ें आस्क करता है ये आपसे, आपका फ़ोन नंबर, आपका नाम और आपका पिन कोड। उसके बाद में आप क्यू आर स्कैन कर सकते हैं या फिर जो यूनिक कोड है जो कि bearing के ऊपर लिखा हुआ आता है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो कोड डालने में टाइम लगेगा, तो जल्दी से जो क्यू आर स्कैन है वो वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं एंड यहाँ पर करके इसको परमिशन देते हैं। अब ये क्यू आर कोड स्कैन कर रहा है, तो अभी जल्दी से जो bearing का बॉक्स है उसके ऊपर जो क्यू आर है उसको मैं इसके आगे रख के स्कैन करता हूँ एंड उसके बाद में आप खुद देखिएगा कि क्या होता है। Thank you for buying an authentic NBC bearing. Super simple. अगर यहीं पर आपने फेक bearing परचेस करा होगा तो उसका क्यू आर कोड यहाँ पर वेरीफाई नहीं हो पाएगा एंड आपको पता चल जाएगा कि जो प्रोडक्ट है वो ओरिजिनल नहीं है।
एंड आजकल जहाँ पर हर एक चीज़ की ही डुप्लीकेसी हो रही है, आई थिंक एक ऐसे ऐप का होना जिससे आप पता कर सकें कि आपने जो प्रोडक्ट परचेस करा है वो 100% जेन्युइन है या नहीं, एक काफ़ी अच्छी चीज़ है।
एंड विद दैट सेड, अभी बारी आती है अपनी जो bearing installation की प्रोसेस है उसकी तरफ मूव ऑन करने की, जिसमें सबसे पहला स्टेप यही रहेगा कि दोनों साइड जहां पर bearing सीट होने वाला है उस सीटिंग एरिया को आप मेक श्योर करें कि अच्छे से क्लीन कर लें, बिकॉज यही वो सरफेस है जहां पर bearing जाकर के सेट होगा। अगर आप उसको क्लीन नहीं करेंगे तो जो डिब्री है वो जो सीट है उसको डैमेज कर सकती है। ऑलराइट, सो अभी यहाँ पर हम bearing install करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये जो एरिया है इसको हम अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। एंड ग्रीस के लिए भी मैं वही सेम चीज़ बोलूँगा कि जितनी अच्छी क्वालिटी का bearing यूज़ कर रहे हैं आप मेक श्योर करें कि उतनी ही अच्छी क्वालिटी का आप जो ग्रीस है वो भी यूज़ करें, बिकॉज एक अच्छा ग्रीस आपका जो bearing है उसकी लाइफ को डेफिनेटली इंप्रूव करेगा।
ये आ गया अपना bearing.
एंड इसमें आप देख सकते हैं कि जो ऑयल seal है वो मेटल की है एंड दोनों साइड ऑयल seal है।
तो अभी सबसे पहले इसको अलाइन करते हैं। इसमें वैसे कोई डायरेक्शन नहीं होती है, लेकिन अगर आप चाहें तो जिस साइड जो bearing नंबर लिखा हुआ है, जैसे इसमें 6201 लिखा हुआ है, एनबीसी लिखा हुआ है, जो यूनिक कोड है वो लिखा हुआ है, उन चीज़ों को आप ऊपर रख सकते हैं ताकि फ्यूचर में आपको जो bearing का नंबर है उसको एक्सेस करने के लिए bearing को निकालने की ज़रूरत ना पड़े। अलाइनमेंट है हमारे bearing का वो हो चुका है। तो अभी बारी आती है इसको ऑल the way अंदर की साइड इंसर्ट करने की, और उसके लिए हम इसका जो आउटर डायमीटर है उस पर टैप करेंगे। निकालते टाइम हमने इनर डायमीटर को टैप करा था, तब bearing निकाला था, लेकिन उस टाइम हम उस bearing को निकाल रहे थे यूज़ ना करने के लिए। अगर अभी भी हम अंदर की साइड टैप करेंगे तो पुराने bearing और नए bearing में कोई भी फ़र्क नहीं रहेगा, bearing है वो डैमेज हो जाएगा। तो इसलिए अब हम जो आउटर डायमीटर है जो कि सीट होने वाला है उसी को टैप करके इस bearing को ड्राइव करेंगे, जिसके लिए सबसे बेस्ट रहता है जो आउटर डायमीटर है उसी की साइज का सॉकेट यूज करना। तो इसको अगर आप देखेंगे तो एक बार मैं पुराने वाला जो bearing है उसकी रेफरेंस से दिखा देता हूँ, ये एग्जैक्टली उतना ही है। इसका जो डायमीटर है सॉकेट का, वो जो bearing का आउटर डायमीटर है उसके एग्जैक्टली बराबर है। And if you are wondering, मैं आपको बता देता हूँ ये जो सॉकेट है ये 24 mm का है। तो अभी इसको यहाँ पर प्लेस करते हैं। सबसे पहले जेंटली टैप करना शुरू करेंगे और जेंटली टैप भी इवनली करना है, 360, किसी भी एक पॉइंट पर ज़्यादा टैप नहीं करना है। बीच बीच में इसको उठाकर देखते रहें कि आपका जो bearing है वो इवनली प्रेस इन हो रहा है या फिर अनइवन है। तो इस केस में इस साइड से ये ज़्यादा अंदर जा रहा है, इस साइड से ये थोड़ा सा उठा हुआ है, लेकिन ये मार्जिनल डिफरेंस है। तो इसलिए अभी मैं इस साइड ज़्यादा टैप करूंगा और इसको सबसे पहले लेवल में लेकर के आऊँगा। There we go. अभी फिर से सेम टैपिंग की प्रोसेस रिपीट करनी है। और अभी जो टैपिंग की साउंड है उसको आप नोटिस करना, अभी की जो टैपिंग की साउंड है और जब ये bearing ऑल the way अपनी जो सीट है उसमें प्रॉपरली फिट हो जाएगा उस साउंड में डिफरेंस रहेगा। अभी जो साउंड आ रही है वो काफ़ी हल्की साउंड है, जैसे ही ये सीट होगा तो साउंड है वो हैवी हो जाएगी। तब आपको समझ लेना है कि जो bearing है वो ऑल the way insert हो चुका है, जस्ट लाइक that. तो हमारा एक साइड का जो bearing है वो प्रॉपरली install हो चुका है। अब बारी आती है अपोजिट साइड के bearing को install करने की। एंड यहाँ पर हम जो डिस्टेंस पीस है उसको लगाएंगे और इसको भी मैं लगाने से पहले थोड़ा सा ग्रीस इस पर लगा दूंगा ताकि जो रस्टिंग है वो इस पर कम से कम हो। There we go. थोड़ा सा ग्रीस जो सीटिंग एरिया है उस पर लगाएंगे। एंड अभी जो bearing है उसमें जो लेटर्स हैं उनको आप चाहें तो ऊपर रख सकते हैं। एंड उसके बाद में इसको सबसे पहले अलाइन करेंगे एंड उसके बाद सॉकेट की help से इसको ऑल the way drive कर देंगे।
अभी जो मूवमेंट है उसको चेक करना है। उसके बाद में जो ड्रिफ्ट है उसकी help से जो डिस्टेंस पीस है मेक श्योर करें कि वो प्रॉपरली अलाइन हो। जो ड्रिफ्ट है वो ऑल द वे इस साइड से निकल जानी चाहिए। ये सेम प्रोसेस आप चाहें तो इसका जो एक्सल है उसको यूज़ करके भी चेक कर सकते हैं, वो ज़्यादा एक्यूरेट रहेगा, बट मैं इससे चेक कर रहा हूँ एंड मुझे ये एकदम सही लग रहा है। That means कि हमारी जो wheel bearing रिप्लेसमेंट की प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है।
तो बस गाइस इस वाले वीडियो में इतना ही था। आई होप इस वीडियो में मैंने जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करी है वो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही होगी। अगर ऐसा है देन आप इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हैं, channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड एज ऑलवेज जितने भी tools एंड प्रोडक्ट्स मैंने इस वीडियो में यूज़ करे हैं उनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑल्सो NBC का जो ऐप है कनेक्ट ऐप, उसकी जितनी भी डिटेल्स हैं एंड जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Make sure you check it out. मैं मिलूंगा आपसे फिर कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।